गुड मॉर्निंग क्लास सेवन्थ आज का चैप्टर नंबर है हमारा नाइनटीन सच्ची तीर्थ यात्रा। इसकी पहले रीडिंग करते हैं। बहुत पहले की बात है, रूस के एक गाँव में एफिम और एलिशा नाम के दो व्यक्ति रहते थे। दोनों घनिष्ठ मित्र थे। घनिष्ठ मतलब बहुत पक्के मित्र थे। एफिम धनवान था, पर एलिशा अपने मित्र की तरह संपन्न नहीं था। एलिस बहुत ज़्यादा अमीर नहीं था। वह मधुमक्खियों को पालकर पालन अपने परिवार को का निर्वाह करता था, अर्थात गुजारा करता था। उसका स्वभाव बहुत अच्छा था, वह सबके साथ मिलजुल कर रहता था। दोनों मित्र यरूशलेम जाना चाहते थे। एक धार्मिक स्थल का नाम है, ईसाइयों का जो पवित्र स्थान है उसे यरूशलेम है, वहाँ जाना चाहते थे। अनेक बार वहाँ जाने का उन्होंने प्रोग्राम बनाया, लेकिन किसी न किसी न किसी कारण से एफिम को जो था काम के कारण वहाँ जाना अपना स्थगित करना पड़ता था। तो लेकिन एलिस ने सोचा कि इस तरह तो ये यरूशलेम हम जा ही नहीं पाएँगे। तब दोनों मित्रों ने तय किया कि चाहे कुछ भी हो, हम अब यरूशलेम अवश्य जाएँगे। यह सोचकर दोनों ने एक दिन निश्चित किया और यात्रा पर निकल गए। यात्रा पर जाते समय एलिस ने अपना साथ बहुत सारा धन और सामान ले लिया, लेकिन एलिशा ने उतना ही धन लिया जितना उसे ज़रूरत थी। यात्रा पर जाने से पहले एफिम ने अपने पुत्र को अपना हर एक काम अच्छे से बता दिया कि क्या काम कैसे कैसे करना है, और फिर वो अपनी यात्रा पर निकल गया। लेकिन एफिम जो था उसके मन में शांति नहीं थी, उसे अपने व्यवसाय और घर की चिंता खाई जा रही थी, क्योंकि उस पर उसके पास पैसा ज़्यादा था। फिर भी वो अपना जैसे तैसे काम को संभाल कर यरूशलेम के लिए निकल पड़ा। चलते चलते दोनों एक गांव में पहुँचे। वहाँ दोनों ने अनावृष्टि, अनावृष्टि यहाँ पर जहाँ पर बारिश नहीं हुई है और सूखा पड़ने के कारण लोग भूख से त्राही त्राही वहाँ पर मची हुई थी। लोग भूख से मर रहे थे। रात बिताने के लिए दोनों मित्रों को कोई उचित जगह नहीं मिली तो वे एक झोंपड़ी में की ओर चल दिए। उन्होंने झोंपड़ी का द्वार खटखटाया, पर किसी ने द्वार नहीं खोला। झोंपड़ी के अंदर से कुछ लोगों के कराहने की आवाज़ें आ रही थी। तो एलिशा ने थोड़ा सा द्वार को धक्का दिया और दरवाज़ा खुल गया। झोंपड़ी के अंदर जाकर जब उन्होंने देखा तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। झोंपड़ी के अंदर से दुर्गंध आ रही थी, फैली वहाँ दुर्गंध हो रही थी, दुर्गंध यानी कि बदबू। एक स्त्री भूमि पर मरणासन यानी कि जो मरने हाल हो रही थी, पड़ी हुई थी। उसे देखकर, उन्हें देखकर उस औरत ने कहा, आप कौन हैं और क्या चाहते हैं? हमारे पास कुछ भी नहीं है। तभी एक बच्चा आया और बोल उठा, बाबा हम भूखे हैं, हमें कुछ खाने को दो। एक व्यक्ति लड़खड़ाता हुआ आया और गिर पड़ा और बोला, हम भूख और रोग से मर रहे हैं, कृपया हमारी मदद कीजिए। एलिशा ने अपना थैला खोला और उसमें से रोटी निकालकर लड़के को दी और लड़के ने एक क्षण भर में, थोड़ी सी देर में ही वो रोटी खा ली और उसके थैले में कुछ और रोटियां निकाली और उसने स्त्री और पुरुष, वो जो आदमी और औरत वहाँ पर थे, उनको भी दी और फिर पास में जो कुआँ था वहाँ से लाकर उनको पानी पिलाया। एफिम को ये सब पसंद नहीं आया। वह झोंपड़ी के बाहर ही बैठा रहा, क्योंकि वो अमीर आदमी था तो वो अंदर घुसा ही नहीं, उसे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था।
वह वहाँ से जाने का इच्छुक था, वह वहाँ से जाना चाहता था, पर मित्र को छोड़कर नहीं जाना चाहता था। उसने एलिशा को समझाने का प्रयास किया, मित्र, हम यहाँ रुके तो बीमार पड़ जाएँगे, हमें तो यरूशलेम जा पहुँचना है, बेकार अपना टाइम क्यों ख़राब कर रहे हैं, चलो यहाँ से चलते हैं, यह झोंपड़ी तो दुर्गंध से भरी पड़ी है। अगले पेज पर आइए। फिर एलिशा ने कहा, मित्र आप जाइए, मैं इन लोगों को ऐसी दशा में छोड़कर नहीं जा सकता। जब तक इन लोगों में चलने फिरने की हिम्मत नहीं आ जाती तब तक मैं यहाँ से, मेरे यहाँ से जाने का प्रश्न नहीं उठता। एफिम के बार बार कहने पर भी जब वह चलने को तैयार नहीं हुआ तो एफिम छोड़कर उसे अकेले ही यरूशलेम के लिए चला गया। मित्र के जाते ही एलिशा ने उन तीनों प्राणियों की सेवा शुरू कर दी। उनके घर की साफ सफाई करके खाना पकाया, घर के ज़रूरी सामान खरीद कर लाया, क्योंकि झोपड़ी में उनके पास कुछ भी नहीं था। उन्होंने भरपेट, उन्होंने पेट भरने के लिए घर का सारा सामान जो था वो बेच दिया था। इस कार्य को करने में एलिश को कई दिन लग गए। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। कभी वह सोचता कि यरूशलेम की ओर जाना चाहिए, पर उन लोगों की हालत को देखते हुए उसका मन भर आता और वह उनकी सेवा करने लगा और उन तीनों प्राणियों में धीरे धीरे जो है ताकत और हिम्मत आने लगी। तब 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 तक जो था वो एलिश, एलिशा वहीं पर रुका रहा। उसने उन लोगों के लिए एक गाय, खेत में बोने के लिए बीज और अगली फसल तक के लिए अनाज खरीद कर रख दिया। मतलब उनका पूरा इंतजाम कर दिया ताकि वो कुछ दिन सुकून से बिता सकें। जब वे लोग बिल्कुल ठीक हो गए तो एक रात जब सभी सोए हुए तो वह चुपचाप वहाँ से निकल कर चला गया। उसके सारे रुपए समाप्त हो गए थे, इसलिए वो उसने यरूशलेम जाने की बजाय वो अपने घर की ओर ही वापस चल दिया। जब वह घर पहुँचा तो उससे देख कर परिवार के सारे सदस्य प्रसन्न हुए। उन्होंने पूछा, आप यरूशलेम हो आए? अफीम एफिम कहाँ है? एलिशा ने उनके सवालों का कोई जवाब नहीं दिया और कहा, शायद ईश्वर की इच्छा नहीं थी कि मैं वहाँ जाऊँ। मेरा सारा धन रास्ते में ही खर्च हो गया, इसलिए मैं एफिम के साथ में जाकर वापस आ गया और अपना काम करने लगा। उधर एफिम उस झोपड़ी को छोड़ने के बाद यरूशलेम की ओर चल दिया और वहाँ पहुंचकर वह प्रार्थना करने के लिए कहाँ गया? गिरजाघर में गया। वहाँ बड़ी भीड़ थी। उसे सदैव क्या थी? अपने धन की चिंता लगी रहती थी। प्रार्थना के समय भी वो क्या था? अपनी जेबों को टटोलता रहता था। उसे डर था कि कहीं कोई उसका धन चोरी ना कर ले, कोई उसकी जेब न काट ले, और इस चिंता के कारण वो क्या था, वहाँ पर अपनी जो प्रेयर थी, प्रार्थना थी, वो भी नहीं कर पाता था। गिरजाघर में काफ़ी भीड़ थी। गिरजाघर के भीतरी भाग में हजारों दीपक जल रहे थे। किसी भी तीर्थयात्री को वहाँ जाने की अनुमति नहीं थी, परंतु दीपकों के पीछे एक अदृश्य, अद्भुत दृश्य ने एफिम को आश्चर्यचकित कर दिया। उसे उस प्रकाश के बीच एक व्यक्ति की झलक दिखाई दी जो बिल्कुल एलिशा की तरह था। यह वह सोच में पड़ गया कि एलिशा वहाँ कैसे पहुँच गया, क्योंकि वहाँ अंदर जहाँ कहीं भी मंदिर होता है या पूजा पाठ हो रही होती है, वहाँ अंदर किसी को नहीं जाने दिया जाता। तो लेकिन उसे क्या दिख रहा था कि एलिशा वहाँ पर खड़ा है, वहाँ कैसे चला गया, क्योंकि वहाँ जाने की तो परमिशन ही नहीं है। तो उसने उसे बड़े ध्यान से देखा तो उसे विश्वास हो गया कि वह एलिशा ही है। अपने मित्र को वहाँ देखकर उसे बहुत खुशी हुई। सोचने लगा, एलिशा कितना भाग्यशाली है कि उसे गिरजाघर के भीतर जाने की अनुमति यानी कि परमिशन मिल गई है, मैं भी उसकी मदद से वहाँ पहुँच सकूँगा। अब सोचे ना कि हमारा दोस्त अंदर पहुँच गया, हम भी उसके साथ चले जाएंगे, हमें भी अंदर जाने की परमिशन मिल जाएगी। एफिम एलिशा की ओर देखता रहा। जब प्रार्थना समाप्त हुई और भीड़ बाहर जाने लगी, उसने अपने धन का विचार आते ही वह भीड़ से आगे आगे चला गया। उसे तो डर था कि कहीं चोरी ना हो जाए, इसलिए वो पहले ही बाहर निकल गया। बाहर आकर उसने किसका, एलिशा का इंतज़ार किया, नहीं, लेकिन एलिशा वहाँ नहीं आया। अगले दिन वह फिर गिरजाघर गया। आप बुक में क्यों नहीं देख रहे हैं, क्यों दिमाग नहीं टिक रहा है? उसे एलिशा फिर से गिरजाघर के भीतरी भाग के दीपकों के प्रकाश में नजर आया, जो कि पादरी की तरह हाथ फैलाए खड़ा था। प्रार्थना सभा के समाप्त होते ही एफिम बाहर आकर मित्र का इंतजार करने लगा, पर वह नहीं आया। तीसरे दिन भी ऐसा ही चलता रहा। मित्र के न मिलने के कारण एफिम उदास हो गया और वापस घर की ओर चला गया। रास्ते में वह उसी गांव में पहुंचा जहां एलिस झोपड़ी में मरणासन लोगों की मदद के लिए रुका था। वहीं गया कि कहीं वो दोस्त मेरा वहीं तो नहीं पहुंच गया। उसने उस झोपड़ी के द्वार पर दस्तक दी। बुढ़िया ने दरवाज़ा खोला और स्वागत किया करते हुए बोली, आइए बाबा, हमारे साथ ठहरिए और भोजन कीजिए। हम सदा यहाँ आने वाले यात्रियों की मदद करते हैं। वो रास्ते में रहते थे, जो भी कोई यरूशलेम जाता था उनकी, उनका चाय पानी, उनकी देखभाल, उनके रहने का इंतजाम वो किया करते थे। तो हमारा जीवन एक यात्री के कारण ही बचा है, तब से हमने अपने जीवन का रंग ढंग बदल लिया है। एफिम ने देखा कि वहाँ जैसे पहले सब कुछ बदबू आ रही थी, बीमार थे, अब वहाँ ऐसा कुछ नहीं था। एफिम समझ गया कि वह बूढ़ी स्त्री किसकी बात कर रही है। जब एफिम ने जानना चाहा कि एलिशा कहाँ है तो उसने कहा, मैं नहीं जानती कि वह कौन था, मनुष्य या देवदूत। वह हम सबसे प्रेम करता था, हम सबका जीवन उसी की देन है। वह यहाँ बिना बताए आया और बिना बताए ही चला गया। कहते हैं ना कि भगवान आते हैं बचाने के लिए, तो उनको तो वो परमात्मा ही नज़र आ रहा था। परमात्मा उसका भला करे। बूढ़ी स्त्री ने एफिम को भोजन कराया और सोने के लिए स्थान दिया, क्योंकि लंबे रास्ते में क्या होता है, कहीं ना कहीं इंसान को टिकना पड़ता है, तो उसे खाना और रुकने का स्थान दिया। उसे ऐसा लगने लगा कि शायद ईश्वर ने उसकी तीर्थ यात्रा स्वीकार नहीं की है और एलिशा की तीर्थ यात्रा अवश्य ही स्वीकार हुई है।
प्रातःकाल उठकर वह अपने गाँव की ओर चल दिया। गाँव पहुंचकर वह सबसे पहले एलिशा से मिलने पहुँचा। एलिशा उस समय अपनी मधुमक्खियों की देखभाल कर रहा था। एफिम को देखकर उसने प्रसन्नता से उसका स्वागत किया और पूछा, आशा है कि आप यरूशलेम की यात्रा सकुशल पूरी कर आए होंगे। एफिम बोला, मित्र, मेरा तो केवल शरीर वहाँ पहुँचा था, परंतु मेरी आत्मा वहाँ पहुँची या नहीं इसमें संदेह है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम्हारी आत्मा अवश्य वहाँ पहुँची है। मैंने तुम्हें गिरजाघर के भीतरी भाग के दीपकों के प्रकाश में खड़े देखा था। तुम ही सच्चे तीर्थयात्री और ईश्वर के प्रिय हो। मैं समझ गया हूँ कि मनुष्य सेवा ही ईश्वर की सच्ची भक्ति है, दीन दुखियों की सेवा ही सच्ची तीर्थ यात्रा है। तो बेटा ये चैप्टर था, इसमें क्या बताया है कि यही नहीं कि मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारे में या चर्च में जाकर पूजा पाठ ही करें तभी भगवान प्रसन्न होते हैं। क्या है, ज़रूरतमंदों की, दीन दुखियों की या जिन्हें सहायता की ज़रूरत है उनकी अगर हम मदद करते हैं तो वही सच्ची हमारी तीर्थ यात्रा है, वही हमारा हज है, वही हमारा कह लीजिए कि तीर्थ यात्रा है या यरूशलेम है या बद्रीनाथ, केदारनाथ जो भी है। क्या है, अगर हम सच्ची इंसानियत रखते हैं, इंसान हैं और इंसानियत की सेवा करते हैं तो वही हमारी तीर्थ यात्रा इस पाठ में बताई गई है। Okay students.